89 सीटों पर गुजरात विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए मतदान हो चुका है, जबकि दूसरे फेज के लिए 93 सीटों पर सोमवार 5 दिसंबर को वोटिंग होगी और कुल 182 सीटों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। नमस्कार, स्वागत है आपका MGB digital India में। मैं हूं मीनू वर्मा और आज मैं बात कर रही हूं गुजरात में चल रहे विधानसभा चुनाव की। तो सबसे पहले आपको बता दें कि गुजरात में किसी भी पार्टी को सरकार बनाने के लिए कम से कम 92 सीटों पर जीत हासिल करनी होगी। अब अगर पिछले विधानसभा चुनाव की बात करें तो भाजपा ने बहुमत का आंकड़ा पार करते हुए 99 सीटें जीती थी। वहीं इसके मुकाबले तब कांग्रेस को 77 सीटों पर जीत मिली थी। आपको बता दें कि गुजरात में बीजेपी पिछले 27 सालों से सत्ता में है और भाजपा पिछले 6 विधानसभा चुनाव में जीतती आ रही है और अब इस बार पार्टी लगातार 7वीं जीत के लिए जी जान से लगी हुई है। वहीं कांग्रेस पार्टी भी डोर टू डोर कैंपेन करके सीधे मतदाताओं तक अपनी पहुंच बना रही है। जबकि अगर आम आदमी पार्टी की बात करें तो आप भी इस बार मैदान में मजबूती से उतरी है। यानी साफ है कि यह मुकाबला अब त्रिकोणीय हो गया है। अब ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि जनता किस ओर करवट लेती है। खैर, वो जो भी होगा, हम चुनाव की हर खबर आप तक लेकर आते रहेंगे। चुनाव के हर खबर से अपडेटेड रहने के लिए देखते रहिए हमारा ये शो चुनावी संग्राम। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें, कमेंट करके अपनी राय जरूर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हम हर खबर आप तक जल्द से जल्द पहुंचा सकें। शुक्रिया।